शराब घोटाले में छह महीने के अपने Tihar Yatra के बाद फिर Arvind Kejriwal के आप सांसद Sanjay Singh नई मुसीबत में घिरते नजर आ रहे हैं। दरअसल जहां इन दिनों Arvind Kejriwal शराब घोटाले मामले में तिहाड़ जेल में बंद हैं, तो वहीं दूसरी ओर Sanjay Singh बाहर आने के बाद से BJP और केंद्र सरकार पर हमलावर हैं। तो इस बीच Pm Modi Degree मामले में Sanjay Singh अब एक बार फिर से बुरे फंसते नजर आ रहे हैं। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की एजुकेशनल Degree के संबंध में दायर मानहानि मामले में आप सांसद Sanjay Singh को Supreme Court से राहत नहीं मिली है। सर्वोच्च न्यायालय ने उनकी याचिका को खारिज कर दिया है। बता दें कि अहमदाबाद की ट्रायल Court ने उन्हें मानहानि मामले में समन भेजा था, जिसके खिलाफ उन्होंने Supreme Court का रुख किया था। बता दें Sanjay Singh ने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की एजुकेशनल Degree पर सवाल उठाए थे। इसके बाद गुजरात विश्वविद्यालय ने आप सांसद के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर किया था। इसके बाद अहमदाबाद की एक मेट्रोपॉलिटन Court ने Sanjay Singh के खिलाफ पेशी वारंट जारी किया था, तब वो जेल में ही बंद थे। अब समन से उन्हें Supreme Court से राहत नहीं मिल रही। बता दें कि इससे पहले दिल्ली के Cm Arvind Kejriwal को भी Pm Modi की Degree मामले में Court ने जुर्माना लगाया था। गुजरात हाई Court ने उन पर पच्चीस हजार का जुर्माना लगाया था। उन्होंने Pm नरेंद्र Modi की Degree मांगी थी और जानना चाहा था कि वो कितने पढ़े लिखे हैं। Court ने पीएमओ को भी कहा था कि उन्हें Pm की Degree सार्वजनिक करने की कोई जरूरत नहीं है। अब ऐसे में एक बार फिर से Sanjay Singh मुसीबत में घिरते नजर आ रहे हैं। वैसे आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।